साथियों, हम सभी एक ऐसी संस्कृती के द्वजवाहक है, जहां हमारी धर्ती, हमारी जमीन सिरफ गास, मिट्टी, पत्थर के रूप में नहीं देखी जाती है। धर्ती हमारे लिए माता का रूप है। असम की महान संतान भारत रत्न भुपेन हजारी का ने कहा था, ओमुर्धरित्री आई, ओमुर्धरित्री आई, चोरो नोटे डीवा थाई। खोतियों कोर निस्तार नाई, माटी बीने ओहो हाई। याने है धर्ती माता, मुझे अपने चरणों में जगह दीजिए। आपके बिना खेती करने वाला क्या करेगा, मिट्टी के बिना वो असाय होगा। साथियों, ये दूखद है कि आज हादी के इतने वर्षों बाद भी असम्में लाखों ऐसे परिवार रहें, जिने किसी न किसी वज़े से अपनी जमीन पर कानूनी अधिकार नहीं मिल पाया। इस वज़े से विशेश तोर पर आदिवासिक छेत्रों की एक बहुत बड़ी आबादी भुमिहिन रह गई। उनकी आजिविका पर लगातार संकट बना रहा। असम्में जब हमारी सरकार बनी तो उस समय भी यहां करीब करीब छे लाख मुल निवासी परिवार ऐसे थे जिनके पास जमीन के कानूनी कागज नहीं थे। पहले की सरकारों में आपकी ये चिंता उनकी प्रात्विक्ता में ही नहीं थी। लेकिन सरवानन सोनोवाल जी उनके नेत्रुत में यहां की सरकार ने आपकी इस जिनता को दूर करने के लिए गंभीरता के साथ काम किया। आज असम के मूल निवासियों की भाषा और संस्कृति की समरक्षन के साथ साथ भूमी से जुड़े उनके अधिकारों को सुरक्षित करने पर भी विशेश जोड दिया जा रहा है। 2019 में जो नई लेंड पॉलिसी बनाई गई है वो यहां की सरकार की प्रतिवद्धता को दिखाता है। इनी प्रयासों का परणाम है कि बीते सालों में सवाद दो लाग से जादा मुल निवासी परिवारों को भूमी के पट्टे सोंपे जा चुके हैं। अब इसमें एक लाग से जादा परिवार और जुड़ जाएंगे। लक्ष ये है कि असम के ऐसे हर परिवार को जमीन पर कानूनी हक जल्द से जल्द मिल सके। बाई योर बहनों जमीन का पट्टा मिलने से मुल निवासीओं की लंबी मांग तो पुरी हुई है। इससे लाखों लोगों का जीवन सर बहतर होने का रास्ता भी बना है। अब इनको केंद्र और राज्य सरकार की दूसरी अनेक योजनाओं का लाब मिलना भी सुनिस्चित हुआ है। जिन से हमारी ये साथी बन्चित थे। अब ये साथी भी असम के उन लाखों किसान परिवारों में सामिल हो जाएंगे। जिनको पिएम किसान सम्मान निदी के तहत हजारों रुपियों की मदद सीधी बैंक खाते में बेजी जा रही है। अब इनको भी किसान क्रेडिट कार्ड, फसल भीमा योजना और किसानों के लिए लागू दूसरी योजनाओं का लाब मिल सकेगा। इतना ही नहीं, वो अपने व्यापार कारोबार के लिए इस जमीन पर बैंकों से रह आसानी से ले पाएंगे।